हरियाणा के गृह मंत्री anil vij का जनता दरबार, जहां लोगों की समस्याओं को सुना जाता था, मौके पर निवारण भी किया जाता था, तो वहीं अब ये जनता दरबार नहीं लगेगा। विज का जनता दरबार जो कि सुर्खियों में रहता है, क्योंकि यहां पर फैसला ऑन the spot होता है, तो वहीं अब ये जनता दरबार नहीं लगेगा। ऐसे में सवाल ये कि यहाँ पर आने वाले फरियादियों का क्या होगा। खुद मंत्री anil vij ने ये जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि हर शनिवार को लगने वाला जनता दरबार अब नहीं लगेगा। दरअसल इसके पीछे की जो वजह बताई जा रही है वो खुद मुख्यमंत्री मनोहर लाल है। मंत्री anil vij की माने तो प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हर जिले के अधिकारियों को ये आदेश दिए हैं कि रोजाना दो घंटे लोगों की समस्याओं को सुना जाए, जिस पर anil vij ने सराहना भी की है। उन्होंने कहा कि वे खुद ऐसा लंबे समय से चाहते थे, ऐसे में उनकी ये मंशा पूरी हो गई है। यही कारण है कि अब वो हर शनिवार को जनता दरबार नहीं लगाएंगे। हालांकि मंत्री anil vij ने ये भी कहा कि वे अपने हलके के लोगों की समस्याओं का निदान करते रहेंगे। आपको ये बता दें कि मंत्री anil vij हर शनिवार को जनता दरबार लगाते थे, जहां पर लोगों की भारी भीड़ जुटती थी। यहां पर पुलिस विभाग से लेकर अन्य विभागों तक की शिकायतें भी आती थी। जनता दरबार के जरिए से मंत्री anil vij ने बहुत से लोगों की समस्याओं का निवारण किया है, जबकि आरोपी अधिकारियों के खिलाफ भी कड़ा एक्शन इस दरबार में लिया जाता था। ब्यूरो रिपोर्ट, Haryana Aaj.